हाय फ्रेंड्स, स्वागत है आपका रीता के फ्लेवर्स में। आज मैं बनाई हूँ मटर का बिल्कुल नए आकार में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और चटपटा सा मटर की कचौड़ी, जो कि आपको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाला है। आपको तो आएगा ही, साथ में बच्चों को भी बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। आप इसे टिफिन में बना करके बड़ी आसानी से दे सकती हैं। तो चलिए शुरू करते हैं ये रेसिपी कैसे बनता है। मैं ले ली हूँ आटा। आप चाहे तो मैदा यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैं हेल्दी के लिए थोड़ा आटा यूज़ कर रही हूँ और इसमें डाल दे रही हूँ नमक और अजवाइन भी डाल दे रही हूँ इसमें। आधी चम्मच चिली फ्लेक्स और इन सबको हम अच्छे से मिला देंगे। और इसमें मैं डाल रही हूँ दो चम्मच तेल। क्रिस्पी बनाना चाह रहे हैं तो आप इसमें तेल डाल दीजिए, वरना सॉफ्ट बनाना है तो आप तेल नहीं डालिए। तो यहाँ मैं दो चम्मच तेल डाल दी और डाल करके इसे अच्छे से मिला लेंगे। और एक नॉर्मल सा डो जैसे रोटी बनाते हैं वैसे ही बनाएँगे, उससे थोड़ा सा हम सख्त बनाएँगे। तो चलिए फटाफट से हम इसे गूँथ लेते हैं। तो ये देखिए डो तैयार हो गया। ये जैसे रोटी का डो बनाते हैं उससे थोड़ा सख्त है। तो इसे हम ढक करके 10 मिनट के लिए रेस्ट पे छोड़ देते हैं और तब तक हम स्टफिंग बना लेते हैं। तो यहाँ मैं गैस के ऊपर रख दी हूँ कढ़ाई और कढ़ाई में मैं डालूँगी एक चम्मच सरसों का तेल। तेल अच्छे से गर्म होने के बाद यहाँ हम डाल दे रहे हैं जीरा और थोड़ा सा एक पिंच हींग। और जीरा अच्छे से चटक गया है तो हम यहाँ अदरक को बारीक बारीक टुकड़ों में काट लिए हैं। तो इसे अदरक, दो हरी मिर्च है, डाल करके इन्हें हम एक मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे। और थोड़ा सा लहसुन का पेस्ट डाल दे रहे हैं। डाल करके इन सबको हम अच्छे से मिला करके फ्राई कर लेंगे। और अब हम डाल दे रहे हैं इसमें एक कटा हुआ प्याज। इसे भी डाल करके हम जब तक से प्याज का कलर थोड़ा चेंज ना हो जाए तो हम ऐसे ही अभी फ्राई करेंगे। गैस से हमें मीडियम रखी हूँ। प्याज जल्दी से सॉफ्ट हो जाए तो यहाँ मैं छोटे चम्मच, आधे चम्मच नमक डाल दे रही हूँ। प्याज सॉफ्ट हो गए हैं और कलर भी चेंज हो गया तो यहाँ हम डाल दे रहे हैं एक चम्मच धनिया पाउडर और थोड़ा सा हल्दी। और यहाँ मैं डाल रही हूँ थोड़ा लाल मिर्च पाउडर, क्योंकि हरा मिर्च भी डाला हुआ है। तो आप बच्चों के लिए बना रहे हो तो थोड़ा ध्यान से बनाइए। डाल करके हम सबको अच्छे से मिला लेंगे। मसाले जले नहीं तो थोड़ा सा एक चम्मच मैं यहाँ पानी डाल दे रही हूँ। तो यहाँ मसाले डाले हुए हो गए हैं दो मिनट और भुन चुके हैं। तो यहाँ मैं डाल दे रही हूँ एक कप मटर। मटर को मैं अच्छे से धो करके और छान ली हूँ सारा इसका पानी और डाल करके फिर हम इसे अच्छे से मिला लेंगे। मटर जल्दी से सॉफ्ट हो जाए तो यहाँ मैं डाल दे रही हूँ नमक। नमक मैं पहले डाली थी पर थोड़ा कम था। और नमक डाल करके इसे हम कवर कर देंगे और बीच बीच में चलाते रहेंगे ताकि जल्दी से मटर जो है सॉफ्ट हो जाए। मटर डाले तीन मिनट हो गए हैं, इसे मैं खोल रही हूँ और हम फिर से एक बार चला करके इसे और ढक दे रहे हैं।
तो ये देखिए मटर फ्राई होते छः से सात मिनट हो गए हैं और ये काफ़ी सॉफ्ट हो गया है। देखिए मैं इसे चेक करके दिखा रही हूँ। ये देखिए तो इसे हम मैसर के हेल्प से या ठंडा होने के बाद हम इसी में इसे थोड़ा और दबा दबा करके सॉफ्ट कर ले रहे हैं। एक मैश किया हुआ, उबला हुआ, इसको मैं मैश कर ली हूँ आलू और डाल करके इसे हम अच्छे से मिला ले रहे हैं। आलू इसलिए डालें ताकि इसकी बाइंडिंग जो है बहुत अच्छे से हो जाए। और लास्ट में हम डाल दे रहे हैं यहाँ गरम मसाला और एक चम्मच आमचूर पाउडर। आपके पास आमचूर पाउडर ना हो तो चाट मसाला या तो फिर एक नींबू भी इसमें डाल सकते हैं। डाल करके इन सबको हम अच्छे से मिला देंगे और यहाँ पे गैस को हम बंद कर दे रहे हैं और इसे ठंडा होने दे रहे हैं। तो ये लीजिए, फिलिंग तैयार हो गई है और ऊपर से हम डाल दे रहे हैं अब कटा हुआ ढेर सारा धनिया पत्ता। धनिया पत्ता का टेस्ट इसमें काफ़ी अच्छा आता है, इसलिए आप धनिया पत्ता इसमें ज़रूर डालें। फीलिंग जो है जल्दी से ठंडा हो जाए तो हम इसे दूसरे बर्तन में डाल दे रहे हैं। तब तक हम डो को और चिकना कर ले रहे हैं और छोटे छोटे हम इसके गोली बना ले रहे हैं। इस तरह से इतने सारे गोली बनाने के बाद इसको हम साइड कर देते हैं और यहाँ लाते हैं स्टफिंग को। तो इसको हम इसे छोटा सा गोली लेकर के या तो एक चम्मच ले लीजिए ताकि बराबर गोली बने। इस तरह से हम गोली बना बना के हमें जितना साइज़ का चाहिए तो इसे हम रख देंगे ताकि जो स्टफ़ करने में ना काफ़ी आराम हो जाएगा। इस तरह से। तो ये देखिए जो आलू डाल दी हूँ ना, उससे काफ़ी अच्छा से बाइंडिंग हो रहा है। तो ये लीजिए गोली भी बन करके तैयार हो गई है, इसे भी साइड कर देते हैं। तो बस अब हम यहाँ एक गोली लेंगे और इसे थोड़ा सा आटा में डिप करेंगे और इसे हम जैसे रोटी बनाते हैं, वैसे ही इसे हम गोलाई में बेल ले रहे हैं। तो ये देखिए इस गोलाई में मैं इसे बेल ली हूँ और इसे थोड़ा और अच्छा सा अच्छा सा शेप देने के लिए देखिए मैं यहाँ डब्बा का एक ढक्कन ले ली हूँ, बिल्कुल साफ करके, और इसे हम इस तरह से घुमा देंगे। और ये देखिए बहुत ही अच्छा सा ऐसे तैयार हो गया है। तो इस मटर को और थोड़ा सा, मटर के नाश्ते को और थोड़ा सा अच्छा दिखने के लिए हम इसमें दबा दबा करके ऐसे थोड़ा अच्छा हम शेप ला देंगे इससे।
तो ये देखिए, इस तरह से आ गया। देखिए तो इसे हम रख दे रहे हैं और इसी तरह हम और पूरी तैयार कर ले रहे हैं। दो पूरी तैयार होने के बाद जो सेप वाला भाग है, उसे हम बाहर रखेंगे और मैं यहाँ इस कॉर्नर को थोड़ा थोड़ा पानी से, पानी लगा दे रही हूँ ताकि जो अच्छे से सील हो जाए। और यहाँ मैं डाल रही हूँ बीच में मटर की गोली और इसे मैं अच्छे से चारों तरफ़ से इस तरह से फैला दे रही हूँ। अच्छे से चारों तरफ़ से इस तरह से फैला दे रही हूँ। और दूसरा वाला भाग भी जो डिज़ाइन है उसे मैं ऊपर रख रही हूँ। और फिर एक फोक की सहायता से इस तरह से हम डिज़ाइन डाल देंगे। यहाँ जो है तेल गरम है तो एक एक नाश्ते को हम कढ़ाई के अंदर डाल दे रहे हैं और गैस को यहाँ हम मीडियम कर देंगे। इस तरह से तो फ़िलहाल अभी दो ही आएगा। तो एक साइड से सिक जाएगा तो हम दूसरे साइड भी इसे हम पलटी कर देंगे और बिल्कुल गोल्डन ब्राउन होने तक इसे हम तलेंगे। तो ये देखिए नाश्ता बिल्कुल क्रिस्पी और गोल्डन ब्राउन हो गया है तो हम इसे अब फटाफट से निकाल ले रहे हैं इन सबको और अब सर्व कर दे रहे हैं। तो ये लीजिए, बिल्कुल गर्मा गर्म नए तरह का मटर का नाश्ता बन करके तैयार है और ये खाने में काफ़ी टेस्टी लगता है। एक मैं इसे कट करके दिखा दे रही हूँ। और ये इस तरह से दिखता है, सर्दियों के मौसम हो और मटर का नाश्ता ना बने, ये तो हो ही नहीं सकता। तो कैसी लगी मेरी रेसिपी? आशा कर रही हूँ पसंद आई होगी। पसंद आई होगी तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और हाँ, फैमिली और फ्रेंडों को शेयर ज़रूर करिएगा। Thank you.